हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आप सबके लिए कुछ ऐसी tips लेके आई हूँ जिसको आप ठंडक में ज़रूर यूज़ कीजिएगा, आपको बहुत ही अच्छा इससे रिजल्ट मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड, हम वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चार्जर तो हर कोई यूज करता है, हर किसी के घर में एक दो चार्जर होती ही हैं। लेकिन फ्रेंड ये होता है कि अगर हम इसको नया नया यूज करते हैं तो ये दिखने में साफ़ सुथरा लगता है, लेकिन थोड़े दिनों के बाद हम इसको यूज करते हुए देखेंगे कि एकदम से ये काला हो जाता है। तो उसके लिए बहुत ही अच्छी ट्रिक लेके आई हूँ कि बिना पानी से आप इसको किस तरह से साफ़ कर सकते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना, बस इस तरह से एक जो बच्चे रेजर लेते हैं बस वही रेजर आपको लेना है। लेने के बाद में इस तरह से आप इसे, मतलब जैसे हम कुछ लिखते हैं और मिटाते हैं, बस आपको वैसे ही इस पर इस तरह से करना है। ये देखिए फ्रेंड, जिस तरह से मैं कर रही हूँ बस आपको इस तरह से करना है। यकीन मानिए फ्रेंड, आपका चार्जर जो है एकदम से पहले से ज़्यादा चमकने लगेगा। बहुत ही अच्छा ट्रिक है फ्रेंड। अगर आपका बहुत ज़्यादा चार्जर ख़राब हो तो आप क्या कीजिए, अपने नाखून से इसमें होल थोड़ा थोड़ा सा होल कर लीजिए। होल करने से इस जल्दी ये साफ़ हो जाता है। ये देखिए फ्रेंड, बहुत ज़्यादा ये गंदा था, लेकिन अब लग, आपको लग रहा होगा कि जैसे पहले आया था वैसे ही ये चार्जर हो गया। बहुत ही अच्छी ट्रिक है फ्रेंड ये चार्जर साफ़ करने के लिए। बस आपको बच्चे का रेजर लेना है और इस तरह से इस पर घिस देना है। घिसने से ये इसको एकदम से साफ़ हो जाता है और ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है, इसे आप ज़रूर यूज कीजिएगा। अब चलते हैं अपने हम नेक्स्ट tips की तरफ। क्या होता है फ्रेंड, जब भी हम मार्केट जाते हैं या कुछ भी कहीं भी जाते हैं तो हम सब कुछ तो रखते हैं और छोटा वाला पर्स का तो यूज़ ज़रूर ही करते हैं। क्यों और यूज करते करते ये होता है कि फ्रेंड इसका जो छोटा वाला चैन होता है, क्योंकि ये थोड़ा सा नाजुक होता है, क्योंकि छोटे जो बैग होते हैं वो थोड़ा सा नाजुक ही इसमें चैन लगता है तो जल्दी ख़राब होने लगता है। उसके लिए बहुत ही अच्छी ट्रिक लेके आऊँ जिससे आप इसका चैन जो ख़राब हो चुका है वो अच्छे से बना सकती हैं। तो आपको करना क्या है, जब भी आपको लगे कि आपका चैन थोड़ा सा रुक रुक के बंद हो रहा है तो आप एक काम कर दीजिएगा, इसमें थोड़ा सा नारियल का तेल यूज कर लीजिएगा, जिससे आपका जो चैन रुक रुक के बंद हो रहा है वो आराम से बंद हो जाएगा। और जब भी रुक रुक से बंद शुरू होता है इसका मतलब ये चैन ख़राब होने वाला है। अगर आप ये ये कर देंगी तो आपका चैन बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है फ्रेंड, क्योंकि हम इसका यूज तो हमेशा करते रहते हैं। अगर आप इस तरह से रखेंगी तो आपका चैन कभी भी फेल नहीं होगा। ये ट्रिक आपको पसंद आए तो कमेंट कीजिएगा। अब चलते हैं अपने हम नेक्स्ट tips की तरफ। ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है फ्रेंड्स, ज़रूर यूज कीजिएगा और बहुत ही ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है। तो फ्रेंड आपको करना क्या है, आपको एक कटोरी इस तरह से ले लेनी है। लेने के बाद में आप इसमें थोड़ा सा नींबू का रस ले लीजिएगा।
ज़्यादा नींबू का यूज नहीं करना है, बस आपको एक ही या दो बूंद का नींबू का यूज करना है। बहुत ही क्वांटिटी बहुत हिसाब से देखिएगा और वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। ये जो हम बना रहे हैं एकदम रामबाण इलाज है, इसे आप यूज करेंगे देखिएगा आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसे मैं यूज करती हूँ और जो हमको उसको कमी महसूस हो रही थी इससे बिल्कुल ही दूर हो जाती है। तो फ्रेंड उसके बाद में आपको क्या करना है, इसमें थोड़ा सा नारियल का तेल ले लेना है। आपको थोड़ा ही लेना है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाती हैं तो जो मैं बता रही हूँ उसको थोड़ा थोड़ा सा बढ़ा दीजिएगा, तो आप ये बनाकर रख भी सकती हैं। तो फ्रेंड क्या करना है, इस तरह से इसमें नारियल का तेल डाल देना है। आप इस पर वासलीन का यूज नहीं कर सकते, आपको इसमें नारियल का तेल ही लेना होगा। उसको लेने के बाद में आपको इसमें जेल ले लेना होगा। एलोवेरा जेल जो आता है आपको वही लेना है। अगर आपके पास ओरिजिनल वाला हो जो मतलब होता है घर पे, अगर आपके पास वो हो तो बहुत ही अच्छा है। अगर आपके पास वो ना हो तो आप इसको भी यूज कर सकती हैं। लेने के बाद में थोड़ा सा आपको इसमें गुलाब जल का यूज कर लेना। गुलाब जल से ये होता है फ्रेंड कि इसमें जो भीनी भीनी खुशबू होती है वो बनी रहती है। तो फ्रेंड इस सबको लेने के बाद में अपने हाथों को लीजिएगा और आप जहाँ भी आपको लगे कि आपका हाथ बहुत ज़्यादा फट जाता है, ठंडी में होता है ना कि एकदम से हाथ लगता है फट जाता है, और जो जो होते ना इसमें जो स्किन ऊपर की होती है थोड़ा सा उसमें लगता है ये बूढ़े बूढ़े हो चुके हैं, उसके लिए बहुत ही अच्छा है फ्रेंड। इसे मैं यूज करती हूँ, अभी मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये कितना अच्छा आपको इससे रिजल्ट मिलने वाला है। तो फ्रेंड इसको यूज कीजिएगा और इसको ऐसे नहीं यूज़ करना, आप इसको क्या कीजिएगा, इस तरह से हाथ कहीं भी रख लीजिएगा। रखने के बाद में आपकी इसको मालिश ज़्यादा करनी होगी, खूब अच्छे से आप इसको अच्छे से मालिश कर दीजिएगा। जैसे मैं दिखा रही हूँ वीडियो में, बिल्कुल ही आपको वैसे ही करना है। आप इसको अपने नीचे इस तरह से हाथ में लगाइएगा और हथेली में भी लगा लीजिएगा, क्योंकि हम बर्तन वर्तन धुलते तो वो भी थोड़ा सा रूखा हो जाता है, तो इससे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। आप यकीन नहीं करेंगे कितना अच्छा इससे रिजल्ट मिलेगा। और फ्रेंडा, सॉरी मैं फ्रेंड कहने वाली थी, फ्रेंडा निकल गया, शिवानी कुमारी हो गई। तो फ्रेंड आपको इस तरह से करना है। अगर आप इस तरह से अपने हाथों पर अपने पैरों पर लगा लेंगे तो यकीन मानिए कि आपका हाथ पैर बहुत ही अच्छा दिखने में लगेगा। आपको थोड़ा सा गर्म का पानी ले लेना है। आज मैं ऐसे बोल रही हूँ कि गर्म का पानी मतलब आपको गर्म पानी ले लेना है। गर्म पानी लेने के बाद में आप अपने हाथों पैरों को अच्छे से धुल लीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको धुल लेना है अच्छे से। आपको गुनगुना ही पानी लेना है, बहुत ज़्यादा गर्म पानी मत लीजिएगा। लेने के बाद में थोड़ी देर इसको इस तरह से धुलिएगा। धुलने के बाद में आप कोई भी अच्छे कपड़े में इसको अच्छे से पोंछ लीजिएगा। पोंछने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ मेरे दोनों हाथों में कितना फ़र्क हो गया। ये देखिए फ्रेंड, आप मेरा ये हाथ देखिए जिसमें मैंने क्रीम का यूज़ किया था, कितना साफ़ लग रहा है आपका। और ये हाथ देखिए, आपको रिजल्ट दिख रहा होगा कितना अच्छा ये होता है। मैंने एक ही दिन यूज़ किया है और बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट अंदर बाहर अच्छे से हो चुका है। और जो इसका जो हाथ थोड़ा बूढ़ा बूढ़ा दिख रहा था, जिससे बहुत ही अच्छा हो चुका ये आप ज़रूर यूज कीजिएगा फ्रेंड। ठंडक में तो आप ज़रूर इसको यूज कीजिएगा। मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा इसका रिज़ल्ट। ये देखिए फ्रेंड, आप मेरे दोनों हाथों का रिज़ल्ट देख सकते हैं कितना अच्छा आया है। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है और ये लग रहा है कि मैंने बहुत ही अच्छी और महंगी क्रीम का यूज़ किया है, ऐसा मेरा हाथ लग रहा है। बहुत ही अच्छा ट्रिक है, इसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा। इसके लिए एक लाइक ज़रूर बनती है और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड, अब चलते हैं अपने हम नेक्स्ट tips की तरफ। क्या करना है फ्रेंड, पहले आपको गैस जला लेना है, उसके बाद में थोड़ा सा गर्म पानी इसमें रख देना है, उसको गर्म कर लेना। गर्म करने के बाद में जो नारियल का बोतल आता है इस तरह से आप इसको रख दीजिएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि गर्म पानी में हम इसको क्यों रख रहे हैं, क्योंकि फ्रेंड ये होता है ना कि ठंडक में जो नारियल का तेल होता है वो एकदम से जम जाता है, बिल्कुल भी नहीं निकलता। अगर आप इस तरह से इसको निकालेंगे तो यकीन मानिए फ्रेंड ये अच्छे से निकलने लगता है और बिल्कुल भी आपको दिक्कत होने वाली नहीं। बस आपको थोड़ा सा गर्म पानी कर लीजिएगा, करने के बाद में इस तरह से आप उस पर रख दीजिए। ये बहुत ही अच्छे से गर्म हो जाता है, जिससे नारियल का जो तेल वो आराम से निकल आता है। आपको दिख रहा होगा कि कहाँ तक ये एकदम से भर चुका है, बहुत ही अच्छे से ये निकल आता है। बहुत ही अच्छी ट्रिक है फ्रेंड, इसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा। और ऐसे ही अच्छी अच्छी ट्रिक आप सबके लिए मैं रोज़ ही लेके आती रहूँगी। इसके लिए आप प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिएगा और और प्लीज़ आप लोग हमको सपोर्ट भी कीजिएगा। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। ऐसे ही अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा। Okay bye friend, thank you video को देखने के लिए।